हेलो फ्रेंग्स वेल्कम बाक टो माई चैनल मैं शुप्रा अपने बॉड़ी को मिंटीन रखने के लिए इतनी सारी एक्सेसाइज करते हैं योगा करते हैं बट क्या हम ऐसा कुछ भी अपने फेस के स्किन के रिए करते हैं नहीं करते हैं इसलिए सबसे पहले जो रिंकल्स होत रेजिंग टाइप बना सकते हैं तो आईजे देखते हैं कि इसको कैसे करना है उससे पहले को क्या गरना है पता है ना यह जो रेडबटन इसको हिट और पिल को तिक गलाना है ताकि मेरे वीडियो की नौटिफेक्षिन सापको मिल जाए और साथी साथ लाए करना है और शेय के साथ अगर आड कर देंगे तो आपके anti-aging की जो प्रॉब्लम है वो थोड़ी जल्दी रूप जाएगे अगर आप अपनी इसकन को यूथफुल रिखाना चाहते हैं रिपेरिंग चाहते हैं तो उसके लिए आप ऑलिव ओयल, अलमंड्स ओयल और साथ में साथ वाइटमीन E क को आड कर सकते हैं तो फ्रेंग्स ओयल का मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने सिर्फ ओयल के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया है कि आप कौन कौन से ओयल को किस चीज के लिए यूज कर सकते उसका लिंक आपको डिस्रेप्शन बॉक्स में मिल सिर्फ नायसे अफ यूज मेंक थे लाइओ अपर की अपने उपर अपर के तरह कर दो आप kaydı गया है हमेशा इसका नियुटत कर दों आपको घाण प्रोसेस होती है वह होती है circular massage कि आपने face की circular massage करिये तो आज मेरे massage में मैं अपने face को चार पार्ट्स में डिवाइड करे हूं फर्स्त है ये neck का portion, सेकंड ये chin का portion, थर्ड आइस का portion और लास्ट ये forehead का portion अपने hands पे oil लगा लिया है और अब मैं start करूँगी अपने neck के portion से सबसे पहले, ये इस तरी करें से हम सबको पता होते हैं हमारे neck के portion में fat muscles बलकुल भी नहीं होती है तो इसलिए यहां के massage करना बहुत जरूरी होता है ताकि यहां के collagen tissues जो होते हैं वो अच्छे से बने रहें तो कि इस portion में wrinkles भी सबसे ज़्यादा जल्दी आते हैं second step जब हम इस तरी के out direction के massage complete कर लेंगे तो उसके बाद जो second massage हम करेंगे वो इस तरी के यह मसाज करने का रीजन यह है कि हमारे इस एरिये में lymphatic tissues होती है जो कि हमारे toxins को blood flow के थ्रू बाहर लेकर के जाती है तो जब इस तरी के से massage करते हैं तो जो भी blood का flow है वो lymphatic tissues की तरफ जादा बढ़ता है और हमारे toxins easily remove out हो जाते हैं हमारे body से तो यह दो steps हो गए next हम लोग बात करते हैं अपने chin area के इस एरिया को मसाज करने के लिए हम सबसे पहले अपने cheeks के muscles के लिए करेंगे uplifting movement इस एरी के से इसके बाद हम यह जे आज़ेए कर दो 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 यह हो गया इस से क्या होगा कि आपके चीक्स के एरिय और जॉलाइन पे ब्लड फ्लो बढ़ेगा और यहां के जो रिंकल्स होंगे वो रिमूब आउट हो जाएंगे वैसे इसके एक्जाक जो पोजिशन होती है वो स्ट्रेट रहने चाहिए तो इसके लिए और इस लाफ लाइन को रिमूब करने के लिए हम जस्ट यूज करेंगे वो होगा इसके बाद हम अपनी नोस के एरिये पर चलेंगे नोस पर हमको यह पोर्शन धियान रखना है और यह पोर्शन धियान रखना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे इसके आप देख रहे हैं कि आपके जो लाफ लाइन है इसके उपर वी वर्क हो रहा है और लास्ट में यह यहां से हम इसको पकड़ेंगे और इस तरीके से प्राइस के बात करेंगे धिए प्रॉक्तिन प्रेशर को आपको बुहत ध्यान रखना है पहले हंपा आइज के मसाज से रिंग फिंगर के प्रेशर के प्राइज कर देखे अधर चाए सब्सक्तिन जबइब यहां पर होता है तो हमको अपना सारे ब्लड का फलो यहां पे लिकर क्याना है तो हम उमेशा अपनी आयज की मसाज इस तरहिके से करेंगे कहा है अपने yas इस थम्स को यहां पर रखेंगे और यह फिंगर्स यहां पर और आब यह ऐसे आप इस मसाज को आराम से चिल होकर के अपने आईज को क्लोज करके करिए तो आपको समझ में आएगा कि आपको कितना रिलाक्स हो रहा मैं आईज इस ले ने क्लोज करेंगे मैं सो जाओंगे अगर मैं ऐसे किया तो और उसके बाद नेक्स क्या करें लास्ट में यहाँ अब हमारा फेस कंप्लीट हो गया अब हमें अपने फोर हेट के हो जाना है तो फोर हेट पर यहां के जो रिंकल्स होती है इनको रूमीव करने के लिए हैं यहां पर सर्कूलर मसाज करेंगे जिद्बान फिंदर फोर हेट के मसाज के लिए आप क्या करेंगी सर्कूलर मोशन लास्ट में लिए सो फ्रेंट्स उम्मीद करती हूँ के आपको यह मसाज की टेक्निक्स पसंद आई होंगी फ्रेंट्स अगर पसंद आई हो तो आप इसको अपलाए करिए तीन वीक्स में है, तीन वीक्स में ही मतलब यह गैरेंट्टी है मेरी के आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे साथ ही साथ हम अपने एंटी एजिंग को रोप दो सकते ने तो क्यों न हम उसको smartly डील करें आए मेरे साथ smart बनिये और 5-10 मिनिट अपने स्किन को रोज दीजे और फिर वरग देखे सिर्फ दो से तेन हपतों में आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक मुझे सोशल मीडिया प्रेटफर्म पे जॉइन करिया और देखी किया अपडेट चल रही है मेरी लाइफ में कौन से अपकमिंग वीडियो आने वाली है और क्या चल रहा है सो मिलते हैं आप नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए टेक केर गाइस बाइबाइऑ